Hello dear students, students good evening to one and all. Students फिर से एक बार आप, आपका Yupp Master के ऊपर स्वागत है। देखिए स्टूडेंट्स, हम डिस्कस कर रहे थे किंगडम एनिमेलिया स्टूडेंट्स, राइट, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। और आज हमारा लास्ट क्लास होगा animal kingdom के बारे में स्टूडेंट्स, राइट राइट। अभी देखिए हम किंगडम animal kingdom में किंगडम एनिमेलिया कह सकते हो स्टूडेंट्स, लास्ट क्लास देखने जा रहे, हाईली एवॉल्व क्लास देखने जा रहे स्टूडेंट्स, राइट। वो क्लास का नाम है क्लास मामेलिया स्टूडेंट्स, राइट। आप ये जरा देखिए इमेज, राइट। सो इसमें आपको बहुत सारे एनिमल्स देखने को मिलेंगे स्टूडेंट्स, राइट। और बहुत अब ये सब एनिमल्स को जानते हो स्टूडेंट्स, राइट राइट। देखिए आप यहाँ पर जिराफ, भैंसे, राइट स्टूडेंट्स, राइट। आपको देख सकते हिप्पोपोटामस, राइट, ये वाइल्ड डॉग्स, चीता, राइट स्टूडेंट्स, बहुत सारे जैकल्स, टाइगर, लेपर्ड, राइट, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स है dear students, right, all this. और यहाँ पर देख सकते हो इस साइड, राइट, गोरिल्ला से, चिंपांजी से, राइट स्टूडेंट्स, ह्यूमन बीइंग से, all these organisms, animals belong to what class Mammalia students, right. ये जो जितने भी एनिमल्स है स्टूडेंट्स, ये हाईली एवॉल्व एनिमल्स है, याद रखिए बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, राइट राइट। सो अब हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं आज के सेशन में, देखिए क्लास मामेलिया स्टूडेंट्स, राइट, जो कि फाइलम कार्डेटा में हाईली एवॉल्व क्लास है, राइट। पूरे animal kingdom में सबसे हाईली एवॉल्व क्लास कोई है तो वो है स्टूडेंट्स, याद रखिए क्लास मामेलिया। और animals belonging to the class Mammalia are called mammals students, right. ये आप याद रखिए बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी बताइए Mammals क्या है बेटा? Animals belonging to the class Mammalia are called animals, I mean mammals, याद रखिए स्टूडेंट्स, राइट। चलो हम देखते हैं स्टूडेंट्स अभी सैलिएंट फीचर्स ऑफ मामेलिया हम देखना है हमको स्टूडेंट्स। देखिए अगर आप Mammals का नंबर देखोगे स्टूडेंट्स, राइट, अगर आप न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ कहते हैं इसको, आप न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ देखोगे स्टूडेंट्स, राइट, 5000 प्लस कहूँगा मैं, राइट। ये कोई एग्जैक्ट आंकड़ा वहाँ पर नहीं होता, एग्जैक्ट नंबर नहीं होता है स्टूडेंट्स, ये एक एजुकेटेड गेस होता है स्टूडेंट्स जो टैक्सोनॉमिस्ट के द्वारा दिए गया दिया गया होता है, याद रखिए। सबसे ज़्यादा अगर मान के चलिए हम मेन वर्टिब्रेटा के क्लासेस लेते हैं, राइट, जैसे कि हमने देखा था एम्फीबिया क्लास है, रेप्टिलिया है स्टूडेंट्स, राइट, और दूसरा है एव्स, और तीसरा हम देखेंगे अगर एम्फी किसके वर्टिब्रेटा के मेन मेन क्लासेस लेते हैं, राइट, और that to Tetrapoda के लेते हैं स्टूडेंट्स, राइट राइट। टेट्रापोडा में अगर सुपर क्लास टेट्रापोडा के हम अगर क्लासेस देखते हैं तो वहाँ पर चार classes Amphibia, Reptilia, Aves, Mammalia students, right. इसमें देखिए सबसे लीस्ट नंबर में ऑर्गेनिज्म है मामेलिया के स्टूडेंट्स, उसके बाद नंबर आता है याद रखिए एम्फीबिया का, राइट। उसके बाद उस एम्फीबियन से ज़्यादा होता है सबसे कम Mammals, उसके बाद एम्फीबियन से, उसके बाद नंबर आता है स्टूडेंट्स रेप्टाइल्स का, राइट। और उसके बाद सबसे ज़्यादा नंबर में है ये टेट्रापोडा में सबसे ज़्यादा कौन से ऑर्गेनिज्म से, बर्ड से स्टूडेंट्स, ये उसे याद रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी देखिए यहाँ पर Mammals में कितने स्पीसीज होंगे, राइट। सो 5000 प्लस स्पीसीज है स्टूडेंट्स, याद रखिए। इनका संख्या थोड़ा सा एम्फीबियन से कम है, याद रखिए बेटा, राइट राइट। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको जानना बहुत ज़रूरी है। इसका सीधा कनेक्शन होता है बायोडाइवर्सिटी में होता है, याद रखिए बेटा। बायोडाइवर्सिटी को, एवोल्यूशन को देख के, रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म को मद्देनजर रखते हुए यहाँ पर आपको ह्यूमन फिजियोलॉजी को मद्देनजर रखते हुए यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है स्टूडेंट्स, थोड़ा सा डिटेल में पढ़ाया जा रहा है, राइट राइट, याद रखिए बेटा। सो Mammals में कितने स्पीसीज है बताइए, 5000 प्लस स्पीसीज है स्टूडेंट्स। तो 5000 प्लस स्पीसीज तो हम नहीं पढ़ सकते हमारे लाइफ टाइम में, तो हमको क्या करना है, सैलिएंट फीचर्स देखना है, जो कि हम वही कर रहे स्टूडेंट्स, राइट। animal kingdom में जब से हमने शुरू किया था animal kingdom, आज animal kingdom खत्म होने वाला है स्टूडेंट्स, राइट राइट। जिनका भी मिस हुआ कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, Yupp Master के ऊपर पूरे वीडियो से आप वन बाय वन देख सकते हो स्टूडेंट्स, आपको परफेक्टली समझ में आएगा। तकरीबन 20 वीडियो से 20 घंटे का वहाँ पर आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे स्टूडेंट्स किंगडम एनिमेलिया के बारे में। चलो बढ़ते हैं स्टूडेंट्स आगे देखते, देखिए class Mammalia students, right. Class Mammalia, ये कुछ ऑर्गेनिजम्स देखिए स्टूडेंट्स, राइट। देखिए वहाँ पर काउ है, जिराफ है, लॉयन स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप देख सकते हो वेल, बैट है, राइट, कैंगरू है स्टूडेंट्स, राइट है, एकिडना है, बेटा बहुत ही सिंपल है, राइट। सो ये this you know this kind of animals are included in what class, याद रखिए मामेलिया में students. And all these animals belonging to the class Mammalia are called mammals. यहाँ पर देखिए जिस तरह से हमने डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस डिस्कस करते समय एम्फीबिया, रेप्टिलिया, ये जो हमने डिस्कस किया टेट्रापोडा में स्टूडेंट्स, उनका उद्भव कहाँ पर हुआ, how they evolve, from which group they evolve, right, during which period they evolve, during which period they dominated the earth surface, हमने कुछ इस तरह का इंफॉर्मेशन हमने हासिल किया था स्टूडेंट्स, राइट। कुछ उसी तरह के बातें भी यहाँ पर हम कर लेंगे ताकि वो यूनिफॉर्मिटी हो जाती स्टूडेंट्स, याद रखिए। और ये जो पॉइंट्स यहाँ पर मैंने बताया है आपको, ये पॉइंट्स आपको आ, बहुत ही इजीली मिलने वाले पॉइंट्स नहीं है स्टूडेंट्स, राइट। ये बहुत ही हाईली एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी होने के नाते मैं आपको यहाँ पर ये कुछ पॉइंट्स यहाँ पर लगा के समझा रहा हूँ स्टूडेंट्स, याद रखिए। इसका फ़ायदा आपको कब मिलेगा, जब आप पूरा इलेवेंथ और ट्वेल्थ आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा स्टूडेंट्स, जब आप NEET का राइट फाइनल प्रिपरेशन करते होंगे तब आपको ये बहुत ज़्यादा काम आएगा स्टूडेंट्स, याद रखेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, जिस तरह से हमने देखा था प्रीवियस लेक्चर में, right, birds originated, birds originated from what students, याद रखिए Reptiles, right बेटा, right. So birds originated from reptiles, याद रखिए। यहाँ पर कुछ उसी तरह से mammals also originated from what? Therapsid reptiles. Birds originated from theropod reptiles, याद रखिए, थोड़ा सा डिफरेंस होता है। Birds originated from theropod reptiles, right students, right, याद रखिए वो। यहाँ पर Mammals डिस्कस करें तो mammals originated or evolved from therapsid reptiles, right students, right. During which period? Triassic period, right, of Mesozoic era students, याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। जो थेराप्सिड मैंने लिखा ना स्टूडेंट्स, ये मायने रखता है, ये NEET का पॉइंट है, याद रखिए बेटा। एनसीईआरटी में नहीं है ना, एनसीईआरटी में यहाँ पर नहीं है तो क्या हुआ, वो एवोल्यूशन में है पॉइंट, याद रखिए students, right right. So mammals के पूर्वज कौन से? Mammals के पूर्वज है रेप्टाइल्स। रेप्टाइल्स में कौन सा ग्रुप मामेल का पूर्वज है? थेराप्सिड रेप्टाइल्स। देखिए mammals evolved or originated from therapsid reptiles during which period? During Triassic period students, right. Triassic period Mesozoic era में है, याद रखिए। आपको जियोलॉजिकल टाइम स्केल बताया जाएगा एवोल्यूशन में, तब ये पीरियड ट्रायासिक पीरियड क्या है, राइट, ये मीसोजोइक एरा क्या है, ये पूरा वहां पर समझ में आएगा स्टूडेंट्स। तो यहाँ से ही आप थोड़ा थोड़ा ज्ञान प्राप्त करके आगे बढ़ोगे तो आगे बहुत ही ईजी आसान होगा स्टूडेंट्स, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। Mammals evolve from therapsid reptiles during Triassic period of Mesozoic era students. यही Mammals राइट सिनोजोइक एरा में अभी जो चल रहा ना बेटा, ये सिनोजोइक एरा है, याद रखिए, राइट राइट। सो सिनोजोइक एरा में Mammals का अभी बोलबाला है, सबसे डोमिनेंट एनिमल्स ये धरती पे कौन से है अभी? इंसान है स्टूडेंट्स, राइट। तो इंसान किसको बिलोंग करता है? क्लास मामेलिया को। तो अभी बताइए, mammals are dominated the earth surface, right. So during this Cenozoic era, so Cenozoic era is called golden age of mammals. ये भी NEET का पॉइंट है स्टूडेंट्स, ये भी NEET का पॉइंट है, एवोल्यूशन में फ्यूचर में आपको आ जाएगा ये पॉइंट्स, याद रखिए। सो, मेरे ख्याल से दो ब्यूटीफुल पॉइंट, बहुत ही राइट टफ पॉइंट्स कह सकते हैं हम इनको, आपको समझ में आएंगे students. Mammals evolved originated from therapsid reptiles during Triassic period of Mesozoic era, याद रखिए। Cenozoic era is known as what? Golden age of mammals. अभी जो चल रहा है वही सिनोजोइक एरा स्टूडेंट्स, याद रखिए। और स्टूडेंट्स देखिए, स्टडी ऑफ Mammals, जिस तरह से हमने study of fishes, study of amphibian, study of reptile, study of birds देखा था, उसी तरह से स्टडी ऑफ Mammals को क्या कहते हैं बेटा? मैमोलॉजी कहते हैं, याद रखिए। ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, right. Mammalogy, mammalogy is the study of mammal students, याद रखिए। मैंने उनका न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ बताया था, राइट स्टूडेंट्स, साढ़े पाँच हज़ार के आसपास मामेल के स्पीसीज है, याद रखिए स्टूडेंट्स, राइट। ऐसा साइंटिस्ट का अंदाजा है, साढ़े पाँच हज़ार के आसपास मामेलियन स्पीसीज मौजूद है धरती के ऊपर, राइट बेटा, राइट। अभी देखिए students, mammals are warm blooded, right. Mammals कैसे वार्म ब्लडेड है? देखिए जो भी वर्टिब्रेट के हमने क्लासेस देखा स्टूडेंट्स, राइट, साइक्लोस्टोमेटा से लीजिए आप, साइक्लोस्टोमेटा कोल्ड ब्लडेड है स्टूडेंट, राइट। पॉइकिलोथर्मिक एनिमल से जो कॉन्ड्रिक्थिस थे पॉइक्लोथर्म्स है, ऑस्टिक्थिस पॉइक्लोथर्म्स है स्टूडेंट्स, राइट, कोल्ड ब्लडेड है वो। एम्फीबिया कोल्ड ब्लडेड है, पॉइक्लोथर्म, राइट, रेप्टिलिया भी कोल्ड ब्लड है स्टूडेंट्स, राइट। मात्र दो क्लासेस एव्स और मामेलिया वार्म ब्लडेड है। तो ये क्लास मामेलिया डिस्कस करें तो मामेल, Mammals कैसे बताइए, राइट, Mammals वार्म ब्लडेड है स्टूडेंट्स। वार्म ब्लडेड एनिमल्स को हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, होमियोथर्म्स कहते हैं, याद रखिए। इन्हीं को हम क्या कहते हैं, थर्मो रेगुलेटर्स, राइट, या एंडोथर्मिक एनिमल्स कहते हैं, याद रखिए बेटा, राइट। क्यों, क्यों इनको वार्म ब्लडेड एनिमल्स कहते हैं, क्यों इनको एंडोथर्मिक एनिमल्स कहते हैं, ये एक पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा स्टूडेंट्स, याद रखिए। Mammals and birds, these two, right, class organisms, right, mammals और बर्ड्स या birds and mammals you can say directly. Birds and mammals can maintain what, their body's temperature constant, right. In mammals and birds body temperature will remain constant irrespective of fluctuations in the environmental temperature, dear students, right, right. So मान के चलिए उनके सराउंडिंग्स में, बर्ड्स के और Mammals के सराउंडिंग्स में टेम्परेचर में फ्लक्चुएशन हुआ तो भी Mammals के और बर्ड्स के बॉडी का टेम्परेचर चेंज नहीं होगा और वो कांस्टेंट रहेगा। इसलिए Mammals और बर्ड्स को हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, होमियोथर्मिक एनिमल्स कहते हैं या एंडोथर्मिक एनिमल्स कहते हैं या थर्मो रेगुलेटर्स कहते हैं, याद रखिए। वो अपने बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं, उसीलिए उनको क्या कहा गया है, थर्मो रेगुलेटर्स। उसी को क्या कहा गया है स्टूडेंट्स, वार्म ब्लड एनिमल्स कहा गया है, याद रखिए बेटा। चलो कुछ और ब्यूटीफुल पॉइंट्स देखते हैं स्टूडेंट्स। ये जो मैंने प्रीवियस स्लाइड में बताया था, ये पूरे जो चार टर्म्स है ना, ये चार टेक्निकल वर्ड्स जो मैंने बताया था स्टूडेंट्स, राइट, ये याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स NEET के लिए, राइट राइट। अब देखते हैं स्टूडेंट्स हम, देखिए सैलिएंट फीचर्स, जिस तरह से हमने सैलिएंट फीचर्स अलग अलग क्लासेस के देखे थे स्टूडेंट्स, कभी भी याद रखिए सैलिएंट फीचर्स शुरू करना है हमको हैबिटेट और हैबिट से, राइट, और रिप्रोडक्शन तक देखना है स्टूडेंट्स, राइट। अगर आपको टाइम मिलता है तो थोड़ा सा classification पार्ट भी देख लिए तो अच्छा रहता, जो you know examples के बाद आप classification भी थोड़ा सा देख सकते हो स्टूडेंट्स। हमको ऊंचा रहना है, हमको थोड़ा सा टॉप करना है, हमको 360 को 360 चाहिए, बायोलॉजी में कम हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो हमको थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ना होगा, ज़्यादा मेहनत करना होगा, राइट। कंपटीशन अब बढ़ चुका है और कटअप भी बहुत हाई जाएगा, तो आपको ये ध्यान रखना है स्टूडेंट्स। चलो आगे बढ़ते हैं, हैबिटेट और हैबिट के बारे में सोचते हैं स्टूडेंट्स। देखिए Mammals है कॉस्मोपॉलिटन है स्टूडेंट्स, याद रखिए Mammals कैसे कॉस्मोपॉलिटन है। कॉस्मोपॉलिटन का मतलब क्या होता है, दे आर प्रेजेंट एवरीवेयर। जो Mammals है आपको कहाँ पर भी दिखेंगे स्टूडेंट्स, राइट। आप जंगल में जाओ Mammals दिखेंगे, रेगिस्तान में जाओ Mammals दिखेंगे, राइट, हवा में भी उड़ते Mammals कुछ पाए जाएंगे, जैसा बैट्स है स्टूडेंट्स, राइट, ये दिखेंगे आपको, पानी में ये रहेंगे स्टूडेंट्स, राइट, और धरती के हर कोने में आपको आ, मिलेंगे Mammals, याद रखिए। सो इसीलिए मैंने यहाँ पर मेंशन किया mammals are cosmopolitan, they are found in variety of what habitat students, right. कहाँ कहाँ पर पाए जाते, सबसे एक्सट्रीम देख सकते हो आप पोलर आइस कैप्स के वहाँ पर भी Mammals है, डेजर्ट्स में भी है स्टूडेंट्स, माउंटेन्स के ऊपर है, forest, grasslands, right, dark caves में भी Mammals पाए जाते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए। Some mammals, right, adapted to fly, right students, and they also adapted to live in water students, right. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके साथ हमने हैबिटेट Mammals का देख लिया स्टूडेंट्स। चलो आगे बढ़ते हैं और कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स देखते हैं। ये तो एनसीईआरटी का है। Body of the mammal is divided into head, neck, trunk and tail students, right right.
अभी देखिए इंसान में हेड है, नेक है, ट्रंक है स्टूडेंट्स, टेल पूंछ तो नहीं है हमारी, याद रखिए। लेकिन कुछ दूसरे Mammals में आपको पूंछ भी देखने को मिलेगा। ये देखिए हेड है, नेक है, ट्रंक है, टेल है डियर स्टूडेंट्स, राइट राइट। आप देख सकते हो, इट्स वेरी सिंपल। ये बॉडी का जो बॉडी का जो डिवीजन है ना स्टूडेंट्स, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आने का पूरा पूरा चांस है। जो दिखेगा छोटा सा दिखेगा, लेकिन छोटे छोटे पॉइंट्स को ही कंसिडर किया जा रहा है NEET में, याद रखिए बेटा, राइट राइट। देखिए फिशेस में हमने बॉडी डिवीजन देखा था फिशेस का, राइट, वहां पर हेड था, नेक तो एब्सेंट था, ट्रंक और टेल था स्टूडेंट्स, राइट। एम्फीबिया में हेड और ट्रंक था, टेल में भी प्रेजेंट था स्टूडेंट्स, राइट। रेप्टाइल्स में head trunk, head neck trunk tail था स्टूडेंट्स, याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, राइट राइट। बर्ड्स में हेड है, नेक है, ट्रंक है, रूडिमेंटरी टेल है, यहाँ पर हेड नेक ट्रंक और टेल है स्टूडेंट्स, याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलो इसके साथ हमने बहुत ही मजेदार दो पॉइंट देख लिए स्टूडेंट्स, एक है हैबिटेट और दूसरा है बॉडी पार्ट्स। चलो स्टूडेंट्स और कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स देखते हैं क्लास मामेलिया के बारे में। हेयर स्टूडेंट्स, राइट राइट, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्टूडेंट्स, Mammals का मोस्ट इंपॉर्टेंट कहिए, यूनिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर कहिए, right, presence of hair on the body is the unique and characteristic feature of what mammals. किसी भी एनिमल्स को मान के चलिए आपको एक कोई एनिमल आपको दिया गया है, राइट, और आपको पूछा गया है बेटा ये बताओ ये एनिमल राइट किस क्लास को बिलोंग करता, इस तरह से कोई आपको मालूम नहीं है, आप कभी नहीं देखे वो एनिमल्स को, राइट, आपको वो एनिमल लाके दे दिया है, राइट। अगर आप उसको Mammals बताना चाहोगे तो क्या देखोगे स्टूडेंट्स, वो उसमें अगर मान के चलिए आपको हेयर मिलते हैं, कहीं पर भी आपको हेयर दिखते हैं उसके बॉडी के ऊपर, तो सीधा कह सकते हो सर ये this animal belongs to what class Mammalia आप कह सकते हो। सो इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, दूसरे क्लासेस में हम कहीं पर भी हेयर नहीं देखे, राइट। वर्टिब्रेटा में हम देखते आ रहे Cyclostomata, Chondrichthyes, Osteichthyes, Amphibia, Reptilia, Aves, Mammalia तक हम ये सात क्लास देखेंगे तो इसमें कहाँ पर हमको ये देखने को मिला स्टूडेंट्स हेयर, मात्र और मात्र क्लास मामेलिया में हमको हेयर देखने को मिलते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा। So in mammals what happens, their body is covered with what, a coat of hair students, right. So hair are made up of what, a protein called keratin, याद रखिए बेटा hair is made up of what, protein called keratin, बहुत ही मायने रखता है स्टूडेंट्स, याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सो Mammals में हेयर होते हैं, so you know hair are present in what, skin of mammal students, याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और hair is made up of what, a protein called keratin, ये भी पॉइंट मायने रखता है स्टूडेंट्स। देखिए हेयर आर रिड्यूस्ड जो है ना बेटा, ये हेयर है ना, hair reduced, right. So hair reduced कहां पर हेयर रिड्यूस्ड होके होते हैं, याद रखिए वेल्स में, किसमें, वेल्स में और आर्माडिलोस में स्टूडेंट्स, राइट। ये आर्माडिलोस जो है ना बेटा, ये आर्माडिलोस में और वेल्स में अडल्ट स्टेज में hairs are not found, you remember, right. बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जनरली बॉडी के ऊपर हेयर होते, लेकिन वे वेल्स में और आर्माडिलोस में hair are lost, right dear students, right in adult stage, but these are found in embryonic stage dear students. इसका मतलब क्या है, हेयर are found in right mammals at least some stage in their life cycle dear students. ये पॉइंट बहुत ही मायने रखता है, आप याद रखिए स्टूडेंट्स। चलो आगे बढ़ते हैं और कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स देखते हैं स्टूडेंट्स, राइट। देखिए लिम्स की बात करेंगे, आप यहाँ पर कुछ मैंने एनिमल्स आपको बताया स्टूडेंट्स, राइट, ताकि आप जब ये पॉइंट देखोगे तब आप ये एनिमल्स के साथ उस एनिमल्स में वो पॉइंट है या कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर मार्फोलॉजी में आपको दिख रहा, वो समझने के लिए आपको आपको ईजी हो जाएगा। इसीलिए मैंने यहाँ पर कुछ इमेजेस रखे स्टूडेंट्स, ताकि आप ज़्यादा बोर नहीं होना चाहिए, राइट। ये पूरा मेमोरी बेस्ड होता है, याद रखिए बेटा, राइट राइट। चलो आप देखेंगे लिम्स, आपको पता है स्टूडेंट्स फिशेस में क्या थे, लोकोमोटरी स्ट्रक्चर्स फिन्स थे, राइट। ये लिम्स कहाँ से देखना शुरू करें हम, एम्फीबिया में लिम्स है, रेप्टाइल्स में लिम्स है, बर्ड्स में लिम्स है स्टूडेंट्स, राइट। Mammals में भी क्या है, लिम्स है। सो Mammals में मोस्टली क्या होंगे, टू पेयर्स ऑफ लिम्स होंगे स्टूडेंट्स, याद रखिए, one pair of fore limbs और one pair of what, hind limbs. कहीं भी देखिए most of the animals, most of the mammals are having what, two pairs of limbs. और लिम्स कैसे, पेंटाडक्टाइलस लिम्स है स्टूडेंट्स, याद रखिए, four limbs and hind limbs है स्टूडेंट्स, राइट। बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा। चलो आप देखते हैं और कुछ ये लिम्स जो है ना, limbs are useful for walking, running, right, climbing, burrowing, swimming, right and flying dear students. आप देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है Mammals के जो लिम्स है ना स्टूडेंट्स, राइट। सो Mammals में लिम्स देखिए, हमारे लिम्स है, right, you know these limbs are useful for us in walking, these are useful for us in what, running, right students, right. बहुत ही सिंपल है बेटा। और वैसे ही वेल्स में they are useful for what, swimming students, right. ये बैट्स में आप देख सकते हो they are useful for what, flying students, याद रखिए। In some other organisms, right, in rats they are useful for making burrows in the soil students, right. So इसलिए यहाँ पर मेंशन किया गया है, बहुत ही सिंपल पॉइंट है। लिम्स कितने हैं, टू पेयर्स ऑफ लिम्स है, fore limbs and hind limbs students, right. Pentadactylous limbs होते हैं, याद रखिए स्टूडेंट्स। और limbs are useful for variety of activities such as running, swimming, flying, right students, making burrows, और बहुत सारा क्लाइंबिंग के लिए काम आते हैं स्टूडेंट्स, याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट है। और कुछ इसमें ऑर्गेनिज्म से, कुछ Mammals से स्टूडेंट्स उनमें लिम्स नहीं होते, हाइंड लिम्स नहीं होते स्पेशली, याद रखिए। कौन से देखिए, hind limbs are absent, right, in Cetacea and Sirenia students, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा, याद रखिए, सिटेसिया एंड साइरेनिया। सिटेसिया में क्या होता है, देखिए सिटेसिया में होता है डॉल्फिन्स, राइट स्टूडेंट्स, राइट, ये याद रखिए, आपको ये आना चाहिए, एडवांस लेवल है ये, याद रखिए, एडवांस लेवल बोलते हैं इसको। सिटेसिया ऑर्डर है स्टूडेंट, याद रखिए, सिटेसिया ऑर्डर में क्या है, डॉल्फिन्स और वेल्स है स्टूडेंट्स, राइट। देखिए वेल्स और डॉल्फिन्स, ये वेल है मैंने बताया, सो इसमें आपको लिम्स, हैंड लिम्स दिख रहे क्या स्टूडेंट्स? नहीं, it's very simple, right students, right. So Cetacea में और साइरेनिया में, राइट, साइरेनिया में एक एग्जांपल देना चाहूंगा मैं, सी काउ है स्टूडेंट्स, राइट, मैनाटी या सी काउ कह सकते हो आप इसको। In sea cow you know you can not find what, बहुत ही इंपॉर्टेंट है हाइंड लिम्ब स्टूडेंट्स, राइट, ये एक्सेप्शन है, याद रखिए बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं, अभी हमने हेयर देख लिया और हमने लिम्स भी देख लिया स्टूडेंट्स, राइट। कुछ और इंटरेस्टिंग पॉइंट्स देखते हैं। देखिए स्किन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, NEET का पॉइंट है, NEET का क्वेश्चन इसके ऊपर बन सकता है, याद रखिए। किसके ऊपर?
स्किन के ऊपर, Mammals के स्किन के ऊपर, राइट स्टूडेंट्स, राइट। देखिए in mammals skin is glandular. कैसा होता है स्किन? ग्लैंडुलर होता है स्टूडेंट्स। और skin consist of what? Variety of glands students, right. कौन से ऐसे ग्लैंड्स है जो Mammals के स्किन में पाए जाते हैं स्टूडेंट्स? आप देख सकते हो वहाँ, वहाँ पर मैंने मेंशन किया है स्वेट ग्लैंड से। स्वेट ग्लैंड्स को हम सुडोरीफेरस ग्लैंड्स भी कहते हैं स्टूडेंट्स। ऑयल ग्लैंड्स है उसको सिबेसियस ग्लैंड्स भी कहते हैं स्टूडेंट्स, और सेंट ग्लैंड्स, इस तरह के different different kinds of glands are found in the skin of mammal students, right. So इसीलिए मैंने वहां पर क्लियरली मेंशन किया है skin in mammals is glandular, it consist of what? Variety of glands such as sweat glands, sudoriferous glands, right students. Sweat gland का दूसरा नाम है सुडोरिफेरस ग्लैंड्स, ऑयल ग्लैंड्स उनका दूसरा नाम है सीबेसियस ग्लैंड स्टूडेंट्स, राइट, और सेंट ग्लैंड्स, इस तरह के different kinds of glands can be seen in mammalian skin students, right. बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा, याद रखिए। और एक NEET का क्वेश्चन मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। देखिए जो स्वेट ग्लैंड्स है ना स्टूडेंट्स, स्वेट ग्लैंड का फंक्शन क्या है? They help in thermoregulation students, right. ये जब ह्यूमन फिजियोलॉजी हम पढ़ाएंगे आपको तब ये चीज़ें पूरे वहां पर रिपीट होंगे स्टूडेंट्स, याद रखिए। तो इसीलिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिटेल में, डीप में पढ़ाया जा रहा, राइट। हमको पता है, राइट, कि कितना पढ़ाना है, कहाँ तक पढ़ाना है, तो आपको इतना ही करना है, आपको ध्यान से सुनना है, समझना है, राइट। कुछ डाउट है तो Yupp Master को लिख के भेजना है, फिर बाद में आप आपके डाउट्स क्लैरिफाई किए जाएंगे स्टूडेंट्स, राइट राइट। अब देखिए यहाँ पर कोई डाउट ही नहीं आएगा, मैं आपको गारंटी दूंगा, राइट। सो हंड्रेड परसेंट मेरे तरफ से मैं गारंटी दूंगा आपको, इस तरह से पढ़ाया जाएगा ताकि आपको कोई डाउट ही ना आए, राइट स्टूडेंट्स, राइट। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, precaution is better than cure बोलते हैं स्टूडेंट्स, राइट। सो डाउट ही नहीं आना, इस तरह से कंसेप्ट हम पहले ही समझा देंगे आपको, याद रखिए बेटा, राइट। चलो आगे कुछ बढ़ते हैं और देखते हैं। ये जो ग्लैंड्स है ना, इनके फंक्शंस थोड़ा सा देख लेते हैं स्टूडेंट्स। अभी स्वेट ग्लैंड्स है, स्वेट ग्लैंड्स राइट का, स्वेट ग्लैंड्स का फंक्शन क्या है? स्वेट ग्लैंड्स देखिए, sweat glands helps in what? Thermoregulation, maintaining maintaining body temperature dear students. जब भी भी मान के चलिए बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है स्टूडेंट्स, राइट, मान के चलिए वैसे कंडीशन में, राइट, ये बहुत ज़्यादा स्वेटिंग आता है स्टूडेंट्स, और कुछ समय के बाद हमारा बॉडी और ठंडा हो जाता है, राइट। इसका मतलब क्या है? सो डायरेक्ट बोल सकते हो thermoregulation. So sweat glands helps in what? Thermoregulation. एक पॉइंट याद रखिए। ये जो सीबेसियस ग्लैंड्स, ऑयल ग्लैंड्स है, देखिए मेरा ये जो हाथ है इसके ऊपर बाल है स्टूडेंट्स, राइट, आपके भी what you can say body के ऊपर हाथ, you know body parts के ऊपर बाल है, राइट। ये बाल को हमको ऑयल लगाने की कोई ज़रूरत नहीं, ऊपर से मॉइस्चराइजर विचराइजर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं, भगवान ने ऊपर कूट कूट के कूट कूट के भरा है, राइट स्टूडेंट्स, राइट। ये मल्टीनेशनल कंपनीज का ये फंडा है, राइट स्टूडेंट्स, राइट। ये कुछ भी मॉइस्चराइजर विचराइजर निकाला जाता और वो हैसो स्किन को भी खराब किया जाता स्टूडेंट्स। भगवान ने सब कुछ दिया है हमारे, सब कुछ है हमारे शरीर में, याद रखिए, राइट स्टूडेंट्स, राइट। सो हमारे स्किन में कुछ ग्लैंड्स है स्टूडेंट्स, उनको सीबेसियस ग्लैंड्स कहते हैं, ऑयल ग्लैंड्स कहते हैं। दे प्रोड्यूस ऑयल, और जो ऑयल है ना वो मॉइस्चराइज करता है स्टूडेंट्स, याद रखिए। ऊपर से लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको, राइट, पैसे खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सब कुछ आपके शरीर में ही है स्टूडेंट्स, राइट। उस, उसको संभाल के रखिए बेटा, याद रखिए।
सो, कहने का मतलब क्या है यहाँ पर आप देख सकते हो स्टूडेंट्स, सीबेसियस ग्लैंड्स या oil glands, they produce what oil and that oil helps in moisturising your skin, right, और मॉइस्चराइजिंग योर हेयर स्टूडेंट, याद रखिए। और एज फार एज देखिए ये सेंट ग्लैंड से कुछ ऑर्गेनिजम्स में सेंट ग्लैंड्स भी पाए जाते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए, वो एक, एक प्रकार का स्मेल वो प्रोड्यूस करते हैं, याद रखिए, इतना ही काफी है, मोर देन इनफ। और स्टूडेंट्स मामरी ग्लैंड्स जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है because of presence of mammary glands. Mammals में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, देखिए यहाँ पर मैंने ये बताया है, राइट स्टूडेंट्स, ये ममरी ग्लैंड्स ऑफ काउ है, राइट, ये ऑर्डर है, यहाँ पर आप देख सकते हो निप्पल से स्टूडेंट्स, ये ममरी ग्लैंड्स ऑफ काउ है जो दूध देती है, राइट स्टूडेंट्स, याद रखिए। सो, ये जो मामरी ग्लैंड्स है ना बेटा, किसमें, Mammals में। सो, ये मामल, ममरी ग्लैंड्स जो है ये मॉडिफाइड सुडोरिफेरस ग्लैंड्स से NEET का क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, याद रखिए, ये भी NEET का क्वेश्चन है। देखिए ममरी ग्लैंड्स यहाँ पर मैंने मेंशन किया है, mammary glands are modified sudoriferous glands dear students, याद रखिए, found in female mammals for right baby feeding students, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Mammary glands produce what, milk, and that milk is right given to the young ones dear students, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यही क्वेश्चन आ सकता है, ममरी ग्लैंड्स क्या है, मॉडिफाइड सुडोरिफेरस ग्लैंड्स है, याद रखिए बेटा, राइट। सो सुडोरिफेरस ग्लैंड्स जो हम क्या बोलते हैं उसको, sweat glands, sweat glands are modified into mammary gland students, याद रखिए Mammals में, right right. Mammary glands both males और फीमेल्स में होते हैं, और फीमेल्स में ये जो ग्लैंड्स है ना बेटा ये फंक्शनल होते हैं जनरली, याद रखिए, और मिल्क प्रोड्यूस करके यंग वंस को राइट और फीडिंग में काम आते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैंने आपको बताने की कोशिश की, आप देखिए काउ ममरी ग्लैंड्स मैंने बताया, ऑर्डर है, निप्पल्स आपको दिख रहे होंगे स्टूडेंट्स, राइट राइट। सो इसके साथ हमने क्या देख लिया बेटा, यहाँ पर स्किन देख लिया, स्किन में बहुत सारे आने बहुत सारे right different different types of glands हमने देख लिया, जिस तरह से I mean sweat gland, sudoriferous glands कहिए, सीबेसियस ग्लैंड्स या ऑयल ग्लैंड्स कहिए बेटा, राइट, ये याद रखिए सेंट ग्लैंड्स। और जो ममरी ग्लैंड्स होते हैं ना Mammals में स्टूडेंट्स, राइट, वो क्या है, मॉडिफाइड सुडोरिफेरस ग्लैंड्स या स्वेट ग्लैंड्स से बेटा, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। Because of presence of mammary glands, right, so the right class name is Mammalia, याद रखिए बेटा। ये क्लास का नाम मामेलिया और ये एनिमल्स को Mammals क्यों बोला जाता स्टूडेंट्स, ये इसी के वजह से, ममरी ग्लैंड्स के वजह से इसका नाम पड़ा है, याद रखिए बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं और कुछ और इंटरेस्टिंग पॉइंट्स देखते हैं स्टूडेंट्स। देखिए आप बहुत ज्यादा पॉइंट्स है यहाँ पर देखने के लिए स्टूडेंट्स। एक्सोस्केलेटन, अब देखिए Mammals में जैसा हम फिशेस में हमने एक्सोस्केलेटन देखा था, फिशेस में एक्सोस्केलेटन क्या है, स्केल्स है स्टूडेंट्स, राइट। एम्फीबियंस में हमने एक्सोस्केलेटन कोई नहीं देखा था, वहां पर स्केल्स जनरली एब्सेंट है वहां पर, याद रखिए। फिर रेप्टाइल्स में हमने क्या देखा था, scutes, shields, right students, right, ये हमने कुछ स्केल्स भी देखे थे हमने।
रेप्टाइल्स में, याद रखिए। फिर बर्ड्स में हमने एक्सोस्केलेटन के रूप में स्केल्स भी देखा था, scales on legs, right, horny covering on beak, rhamphotheca, right students, right. ये याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्टूडेंट्स, याद रखिए। और claws on toes, right students, right, ये एक्सोस्केलेटल एलिमेंट्स हमने देखा था बर्ड्स में, और फेदर्स, राइट, बॉडी के ऊपर, ये चार कंपोनेंट्स हमने एक्सोस्केलेटन में पढ़ा था बर्ड्स में स्टूडेंट्स, राइट। ये कंपैरिजन है, कंपैरिजन बहुत मायने रखता है। देखिए यहाँ पर Mammals में क्या है, right, exoskeleton mainly in the form of what, nails. आपके जो राइट ये जो फिंगर्स है, at the tip of fingers, right, they are covered by what, nails students, and they provide protection, right. So इतना ही याद रखिए, exoskeleton is present in the form of what, nails. In some animals what, horns will be there on what, देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हॉर्न्स है स्टूडेंट्स, राइट। सो हॉर्न्स क्या है, ये एक्सोस्केलेटल एलिमेंट है students, right. So made made up of what, protein called keratin students, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। It's very simple. So exoskeleton is present in mammals and that is generally in the form of what, horns है कुछ एनिमल्स में, जैसा गायों में, बैलों में, राइट स्टूडेंट्स, राइट। आप यहाँ पर देख सकते हो ये डियर में स्टूडेंट्स, राइट, हॉर्न्स है, राइट। सो ये एक्सोस्केलेटन है। आ, हमारे इसमें नेल्स होते हैं स्टूडेंट्स, वो एक्सोस्केलेटन है, याद रखिए। कुछ दूसरे एनिमल्स में हूफ्स होते हैं, राइट, क्या hoofs, hoof singular, hoofs plural है, याद रखिए। हूफ्स होते हैं, right, they provide protection dear students. Horse में वगैरह, कैटल में वैसे हूफ्स होते हैं स्टूडेंट्स, राइट राइट। सो ये याद रखना होगा आपको। और क्लास स्टूडेंट्स, राइट, ये याद रखिए, बहुत ही सिंपल है बेटा, याद रखिए। सो एक्सोस्केलेटन में क्या लिखोगे आप, एक्सोस्केलेटन Mammals में क्या क्या है, नेल्स है, हूफ्स है, हॉर्न्स है स्टूडेंट्स, क्लास है, एटसेट्रा स्टूडेंट्स, राइट। ये याद रखिए, बहुत सिंपल है बेटा। चलो एंडोस्केलेटन के स्पेशलिटीज हम देख लेते हैं स्टूडेंट्स, राइट। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कंपैरिजन कीजिए स्टूडेंट्स, फिशेस से कंपैरिजन कीजिए। फिशेस में हमने देखा था स्कल कैसा था, मोनोकॉन्डाइलिक। एम्फीबिया में स्कल डाइकॉन्डाइलिक था, रेप्टाइल्स में स्कल मोनोकॉन्डाइलिक था, राइट, बर्ड्स में स्कल मोनोकॉन्डाइलिक था, Mammals में स्कल डाइकॉन्डाइलिक है स्टूडेंट, याद रखिए, इसलिए स्कल इज डाइकॉन्डाइलिक Mammals में। अभी देखिए फिशेस में हमने वर्टिब्रे देखे थे, एम्फीसिलस वर्टिब्रे थे, एम्फीबियंस में प्रोसिलस, ओफिसोसिलस, एम्फीसिलस, राइट। रेप्टाइल्स में मोस्टली प्रोसिलस और बर्ड्स में हेट्रोसिलस थे स्टूडेंट्स, राइट। Mammals में किस तरह के वर्टिब्रे होते हैं, Mammals में एम्फीप्लाटियन या ये सीलस वर्टिब्रे होते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए। यहाँ पर मैंने मेंशन किया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, ये सीलस वर्टिब्रे है, ये एम्फीप्लाटान है। इसका मतलब क्या है, both anterior surface and posterior surface, right, they are flat student, right, इसलिए उसको क्या कहा गया है, एम्फीप्लाटियन कहा गया है। ये NEET का क्वेश्चन यहाँ से भी बनने का पूरा संभावना है स्टूडेंट्स, याद रखिए, NEET का क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से, राइट, कहाँ से, एंडोस्केलेटन से बन सकता है। तो एंडोस्केलेटन में सबसे इंपॉर्टेंट याद रखिए स्कल मोनो डाइकॉन्डाइलिक है, मतलब दो ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल्स होते हैं स्टूडेंट्स, राइट, कहाँ पर, स्कल में, सो इसीलिए डाइकॉन्डाइलिक स्कल कहा गया है। वर्टिब्रेट्स के दो ही क्लासेस में डाइकॉन्डाइलिक स्कल है, एक है एम्फीबिया और दूसरा है मामेलिया स्टूडेंट्स, राइट राइट। और दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए स्टूडेंट्स, लोअर जा जो है Mammals का, ये जो लोअर जा है स्टूडेंट्स, ये मामेल में आप देख सकते हो ये मामेल का लोअर जा है, is made up of single bone, उसका नाम है डेंटरी स्टूडेंट, याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा। Lower jaw is made up of only one bone, so skull monocondylic, lower jaw में एक ही बोन होता है, डेंटरी है उसका नाम, याद रखिए। Most mammals have seven cervical vertebrae, जो मैं एन सर्कल कर रहा हूँ स्टूडेंट, याद रखिए। Mammals में नेक में कितने वर्टिब्रे होते हैं जनरली? सेवन सर्विकल वर्टिब्रे होते हैं Mammals में, याद रखिए। कुछ एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप याद रख सकते हो तो याद रखिए स्टूडेंट्स, राइट। ये देखिए ये जो पॉइंट है ना स्टूडेंट्स, ये पॉइंट मैं यहाँ पर मामेलिया में बताया, ये सेम पॉइंट आपको लोकोमोशन एंड मूवमेंट में देखने को मिलेगा। कहाँ पर? लोकोमोशन एंड मूवमेंट में एक चैप्टर है स्टूडेंट्स, राइट। कहाँ पर? आ, इसमें ह्यूमन फिजियोलॉजी में लोकोमोशन एंड मूवमेंट चैप्टर है, याद रखिए। वो चैप्टर में ट्वेंटी बीस नंबर है उस चैप्टर का, ट्वेंटी चैप्टर है। ट्वेंटी चैप्टर में लोकोमोशन एंड मूवमेंट में ये वर्टिब्रल कॉलम में ये सब कुछ वहाँ पर दिखेंगे आपको स्टूडेंट्स, राइट राइट। सो इस तरह से बहुत ही प्लानिंग से पढ़ाना पड़ता, बहुत ही बारीकी से पढ़ाना पड़ता, तभी NEET में जाके रिजल्ट आता है, याद रखिए। तो ये हम जानते हैं किस तरह से उसको कनेक्ट करना है students, right. So most of the mammals have how many cervical vertebrae? Seven cervical vertebrae, याद रखिए। एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन याद रखिए, बहुत अच्छा होगा स्टूडेंट। ब्रैडीपस, राइट, ये याद रखिए। ब्रैडीपस क्या है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्लॉथ है स्टूडेंट, राइट, स्लॉथ कहते हैं हम इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है स्टूडेंट्स, नौ या दस सर्विकल वर्टिब्रे हो सकते हैं, याद रखिए। कितने? नौ, मान के चलिए नौ या दस सर्विकल वर्टिब्रे है, मतलब सात नहीं है, याद रखिए। और जो सी काउ है ना स्टूडेंट, सी काउ को मैनाटी कहते हैं, याद रखिए, उसका साइंटिफिक नेम मैनाटी है। उसमें छह सर्विकल वर्टिब्रे होते हैं। ये दो एक्सेप्शन है, ये NEET का क्वेश्चन है, एडवांस में आ सकता है क्वेश्चन, याद रखिए। एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक में नहीं है ये, सात सर्विकल वर्टिब्रे एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक में है, लेकिन यहाँ पर नहीं है, लोकोमोशन एंड मूवमेंट में है। तो यहाँ पर ही पढ़िए, आगे बढ़िए, बस फिनिश, राइट स्टूडेंट्स, राइट। यह हमने एडवांस में पॉइंट थोड़ा सा देख लिया। सेवन सर्विकल वर्टिब्रे है, अगर मान के चलिए किसी भी ऑर्गेनिज्म के नेक में सात वर्टिब्रे होते हैं, सेवन सर्विकल वर्टिब्रे होते हैं, तो उसका मतलब क्या है, हो सकता है वो मामेल होगा, राइट। ऐसे दो ही ऑर्गेनिज्म है पाँच साढ़े पाँच हज़ार स्पीसीज में स्टूडेंट्स, राइट। एक है मैनाटी सी का, उसमें छः है, और दूसरा ब्रैडीपस, राइट, वो जो स्लॉथ है उसमें क्या है स्टूडेंट्स, नौ सर्विकल वर्टिब्रे है, याद रखिए बेटा, राइट। अब ये तो मैंने वर्टिब्रे बता दिया था, ये सीलस है एम्फीप्लाटियन। और रिब्स कैसे होते हैं, डबल हेडेड होते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट मैंने पॉइंट शेयर कर दिया एंडोस्केलेटन के अंदर। अब देखिए डायाफ्राम स्टूडेंट्स, राइट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, NEET का क्वेश्चन है। यहाँ पर जहां पर मैं NEET लिख रहा हूँ स्टूडेंट्स, ध्यान से वो देखिए, वो स्लाइड जूम करके देखिए, कुछ स्पेशल नोट्स मिलते हैं तो लिख लीजिए स्टूडेंट्स, याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इंफॉर्मेशन, आप याद रखिए ये, राइट राइट। डायाफ्राम, ये डायाफ्राम क्या है स्टूडेंट्स, ये हॉरिजेंटल एक पार्टीशन है, याद रखिए। आप देख सकते हो यहाँ पर देखिए, ये डायाफ्राम, ये आपको इजी समझ में आता है स्टूडेंट्स, राइट। जो ह्यूमन फिजियोलॉजी में breathing and exchange of gases पढ़ाते समय ये पढ़ाया जाएगा। यहाँ पर हॉर्स में भी यहाँ पर डायग्राम डायाफ्राम बताया जाता है स्टूडेंट्स, याद रखिए यहाँ पर, राइट बेटा, राइट। ये देखिए डायाफ्राम दो जगह पे।
सो ये डायाफ्राम क्या है, हॉरिजॉन्टल पार्टीशन है, उसी को डायाफ्राम कहते हैं। Is present in the body cavity of all the members students और ऑल द Mammals कह सकते हो स्टूडेंट्स, याद रखिए। ऐसा कोई मामेल नहीं है जिसमें डायाफ्राम नहीं होता। In all members of class Mammalia you can find what this diaphragm students, right right, without exception, याद रखिए बेटा। ये डायाफ्राम का काम क्या है, देखिए diaphragm divides body cavity into upper thoracic cavity, right, anterior thoracic cavity and posterior, anterior thoracic cavity and posterior, right students, right abdominal cavity, याद रखिए बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये बॉडी कैविटी को डिवाइड कर रहा है कि नहीं, एंटीरियर क्या है, थोरेसिक कैविटी और पोस्टीरियर एब्डोमिनल कैविटी। यहाँ पर देखिए ऊपर थोरेसिक कैविटी और पीछे नीचे एब्डोमिनल कैविटी स्टूडेंट्स, इतना ही याद रखिए। और diaphragm helps in what, mainly diaphragm helps in breathing students, right right. उसके दूसरे भी कुछ यूजेस है जो मैंने यहाँ पर मेंशन किए, आप देख सकते हो students. Diaphragm helps in mainly it helps in what, respiration, but it also helps in defecation. It also helps in what, defecation. It also helps in removal of excreta, right dear students, याद रखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा। दूसरा it helps in what, micturition means removal of urine, याद रखिए। पार्चुरेशन मतलब at the time of child birth also it somehow helps dear students, right. So सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, कम से कम याद रखिए diaphragm helps in respiration students, right. आपको ये breathing and exchange of gases में समझा दिया जाएगा डिटेल में, मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग में डिटेल में समझा दिया जाएगा स्टूडेंट्स, राइट राइट। बहुत ही मायने रखता है बेटा ये जो डायाफ्राम है ना, ये without exception it is found in all mammals. ये एक पार्टीशन है बॉडी में होता है, याद रखिए, जहां पर मैंने दो एनिमल्स का या इंसान में और घोड़े में बताया स्टूडेंट्स, आप देख सकते हो, right. So diaphragm separates, diaphragm divides body cavity into anterior thoracic cavity and posterior what, abdominal cavity students, right. ये डायाफ्राम का काम है, it separates what, body into two cavities, anterior thoracic cavity and posterior abdominal cavity. और diaphragm helps in what, respiration, it helps in defecation, it helps in micturition, it helps in parturition dear students, right. Micturition means urine, urination, right, आप या बोल सकते हो expulsion of urine, right. So expulsion of baby is called what, parturition या चाइल्ड बर्थ कह सकते हो स्टूडेंट्स। अब देखेंगे स्टूडेंट्स digestive system थोड़ा सा हम जानेंगे। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वही सीक्वेंस में पढ़ रहे हैं हम, राइट। फिशेस में digestive system, एम्फीबियंस में digestive system कैसा था, रेप्टाइल्स में, बर्ड्स में कैसा था, Mammals में कैसा है, वही पढ़ रहे स्टूडेंट्स। बहुत ही सिंपल है, याद रखिए। सो, जो पॉइंट्स वहां पर देखे थे वही पॉइंट हमको यहाँ पर भी देखना है students, right. So alimentary canal कैसा है, कंप्लीट है, starts with mouth ends with anus, किसी भी ऑर्गेनिज्म में आप देख सकते हो स्टूडेंट्स। डेंटिशन, हेटेरोडॉन्ट डेंटिशन है, four different kinds of teeth will be there dear students, आप देख सकते हो, incisors, canines, premolars, molars. So therefore dentition is heterodont. Two sets of teeth are formed, so there therefore dentition is what, Diphyodont dentition students, right. Our teeth are embedded in the sockets of jawbone, dear students, right. So therefore dentition is called what? Thecodont dentition students, right. So बहुत ही important point है बेटा, याद रखिए। So teeth या dentition कह सकते हो आप यहाँ पर। Dentition is heterodont, diphyodont and you know, uh, most important है thecodont students, right. वो मैंने मेंशन किया है, देखिए alimentary canal is complete, no problem. Teeth, right, thecodont, heterodont and diphyodont है स्टूडेंट्स, याद रखिए। डाइफियोडोंट मतलब two sets of teeth are formed, याद रखिए बेटा, राइट राइट। और देखिए ये जो क्लोएका है ना, क्लोएका एब्सेंट है स्टूडेंट्स, याद रखिए। मोस्ट ऑफ द Mammals में क्लोएका एब्सेंट है, लेकिन ऐसे कुछ Mammals है जिसमें क्लोएका प्रेजेंट है। यहाँ पर मैंने मेंशन किया है प्रोटोथीरियंस हैव क्लोएका, याद रखिए। प्रोटोथीरियंस का मतलब है एग लेइंग Mammals में क्लोएका होता है। NEET का क्वेश्चन है तो मतलब हर स्लाइड से मैं आपको एक NEET का क्वेश्चन दे रहा हूँ स्टूडेंट, याद रखिए। हर स्लाइड से बता रहा हूँ मैं, याद रखिए। NEET का क्वेश्चन है, can you name the mammal in which cloaca is present, बोले तो आपको बताना है प्रोटोथीरियंस में echidna, right dear students, right. कह सकते हो एकिडना में क्या है, एकिडना में ऑर्निथोरिंकस में, राइट, ये क्लोएका है स्टूडेंट्स, याद रखिए बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सो आपको पता है। नेक्स्ट देख सकते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट और एक एलिमेंट्री कैनाल के बारे में मैं, I mean digestive system के बारे में और एक पॉइंट मैं शेयर करना चाहूंगा। Mammals में generally salivary glands, four pairs of salivary glands होते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए, राइट राइट। इंसानों में infra orbital salivary glands absent होते हैं, only three pairs of salivary glands are present in human beings dear students, right. ये digestive system पढ़ाते समय पॉइंट रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिए। In human beings you can see parotid glands, right, sublingual glands and submaxillary glands dear students, right. ये एक इंफ्रा ऑर्बिटल ग्लैंड्स एब्सेंट है Mammals के, what you can say salivary glands में। दूसरे Mammals में, राइट स्टूडेंट्स, राइट, ये रैबिट में बोलिए four pairs of salivary glands will be there, right students, right. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, NEET का पॉइंट, NEET यहाँ से बनने का संभावना है। डेंटिशन के ऊपर क्वेश्चन पूछा तो पूछ सकता है स्टूडेंट्स मामेल से, याद रखिए। क्लोएका के ऊपर भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं और ये सलाइवरी ग्लैंड के नंबर के ऊपर भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं स्टूडेंट, राइट। अब देखते हैं स्टूडेंट्स, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा, रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसा है। देखिए Mammals में रेस्पिरेटरी सिस्टम, यहाँ पर मैंने लंग का फिगर बताया, तो exchange of gases takes place by means of what, lungs, तो पल्मोनरी रेस्पिरेशन है स्टूडेंट्स, याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और Mammals में, बर्ड्स में हमने देखा था वॉइस प्रोड्यूसिंग बॉक्स जो है, साउंड बॉक्स जो है सिरिंग से। Mammals में क्या है स्टूडेंट्स, राइट, जो Mammals में कहिए दूसरे वर्टिब्रेट्स में जो साउंड बॉक्स है या वॉइस बॉक्स है उसको हम लैरिंग्स कहते हैं स्टूडेंट्स, याद रखें। So larynx is our sound box, right, या साउंड प्रोड्यूसिंग ऑर्गन क्या है, लैरिंग्स है स्टूडेंट, याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा, right right. So larynx appeared for the first time in amphibia, larynx appeared for the first time in amphibia, इसलिए एम्फीबिया को pioneers of true voice production कहते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए बेटा, राइट राइट। थोड़ा सा एडवांस पॉइंट है तो मैं अपने आप को नहीं रोक सकता, मुझे ये बताना है, बहुत ज़रूरी है, याद रखिए बेटा, राइट राइट। ये एक्सपीरियंस के साथ हम बता रहे हैं आपको। चलो ये रेस्पिरेटरी सिस्टम भी देख लिए, दो ही पॉइंट याद रखना है, respiration by means of lungs और ये वॉइस बॉक्स है, साउंड बॉक्स है, उसको हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, लैरिंग्स कहते हैं, याद रखिए। बर्ड्स में क्या था, सिरिंग्स था स्टूडेंट्स, राइट। अभी ये भी NEET का पॉइंट है, याद रखिए, गारंटी क्वेश्चन मैं कहूंगा यहां से आ सकता है नीट्स का, राइट राइट। Mammals में अगर आप हार्ट देखोगे स्टूडेंट्स, बर्ड्स में हमने देखा था फोर चेम्बर्ड हार्ट था, राइट। सो यहाँ पर भी Mammals में क्या है, फोर चेम्बर्ड हार्ट है students, no problem, simple. Birds में डबल सर्कुलेशन है, Mammals में भी डबल सर्कुलेशन है स्टूडेंट्स, राइट। डबल सर्कुलेशन का मतलब क्या है, you know blood flows twice through the heart, once through what left side and another time through what right side dear students, right. उसी को हम क्या कहते हैं, डबल सर्कुलेशन कहते हैं। डबल सर्कुलेशन डायग्राम है, फ्यूचर में आपको बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन में डबल सर्कुलेशन बहुत डिटेल में पढ़ाया जाएगा स्टूडेंट्स, याद रखिए, राइट। सो यहाँ पर double circulation is present, right. Fishes में क्या होता है, सिंगल सर्कुलेशन। एम्फीबियंस में और रेप्टाइल्स में क्या होता है, मिक्स्ड सर्कुलेशन होता है स्टूडेंट्स, याद रखिए। मिक्स्ड सर्कुलेशन या मिक्स्ड डबल सर्कुलेशन बोल सकते हो, mixed circulation, right right. Fishes में एक्सक्लूसिवली सिंगल सर्कुलेशन बोलना है। बर्ड्स में और Mammals में क्या है, डबल सर्कुलेशन है स्टूडेंट्स, याद रखिए, राइट। मतलब ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सेपरेट होते हैं, याद रखिए। और they flow twice through the heart, you remember, once through left side another time through right side. So उसी को डबल सर्कुलेशन कैसे। साइनस विनोसस एब्सेंट है, देखिए साइनस विनोसस हमने फिशेस में देखा था, एम्फीबियंस में देखा था, रेप्टाइल्स में देखा था। बर्ड्स में साइनस विनोसस क्या था स्टूडेंट्स, याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एब्सेंट था, राइट राइट। Mammals में भी कैसा है, साइनस विनोसस बेटा एब्सेंट है, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। रेप्टाइल्स में इल डेवलप्ड था, मतलब है साइनस विनोसस है। तो फिशेस में, एम्फीबियंस में, रेप्टाइल्स में साइनस विनोसस है, बर्ड्स में और Mammals में साइनस विनोसस एब्सेंट है। ये बहुत मायने रखता है। कल ये क्वेश्चन पूछा पूछा जाएगा आपसे, साइनस विनोसस के ऊपर वहां पर इंफॉर्मेशन है एनसीईआरटी के बुक में, राइट। फिशेस में है, मामेल बर्ड्स में, एम्फीबियंस में है, रेप्टाइल्स में है। तो बर्ड्स में वो नहीं भी दिया तो हम उसको डालेंगे यहाँ पर, याद रखिए, राइट राइट। वो, वो उसका गलती नहीं होगा, वो, वो सही होगा, याद रखिए। Mammals में साइनस विनोसस है नहीं है, बर्ड्स में है नहीं है, तो इसीलिए ये पॉइंट यहाँ पर रखा गया है स्टूडेंट्स, याद रखिए। और only left systemic aorta is present. यहाँ पर Mammals में क्या होता है आप देख सकते हो, लेफ्ट सिस्टेमिक आयोटा होता है, राइट बेटा, राइट, याद रखिए। Pulmonary aorta divides into pulmonary arteries और एक ही लेफ्ट सिस्टेमिक आयोटा होता है। बर्ड्स में राइट सिस्टेमिक आयोटा होता है, Mammals में क्या होता है, लेफ्ट सिस्टेमिक आयोटा होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, याद रखिए। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। Renal portal system is absent student, right right. देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिशेस में hepatic portal system, renal portal system both are present, amphibia में बोथ आर प्रेजेंट, राइट. अगर आप रेप्टाइल्स की बात करोगे तो in reptiles also both are present. अगर आप उसकी बात करोगे, बर्ड्स की बात करोगे तो बर्ड्स में हेपेटिक पोर्टल सिस्टम है, renal portal system poorly developed है स्टूडेंट, राइट। Mammals में आते आते रीनल पोर्टल सिस्टम पूरी तरह से गायब, only hepatic portal system is present. तो इसीलिए यहाँ पर मैंने मेंशन किया है renal portal system is absent student, right right. जहां तक आरबीसी का बात है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है students. RBC in mammals circular biconcave है, याद रखिए, आप ये शेप देख सकते हो, सर्कुलर बाइकॉनकेव है।
कुछ Mammals में जैसे कैमल और लैमा में स्टूडेंट्स आरबीसीज कैसे न्यूक्लिएटेड है, याद रखिए, और ओवल शेप में है, याद रखिए बेटा, राइट। कैमल और लैमा में कैसे होते, ओवल शेप होते और न्यूक्लिएटेड होते, याद रखिए इन दो प्राणियों में, राइट। सो अदर Mammals में कैसे होते हैं बताइए, दूसरे Mammals में सर्कुलर और बाइकॉनकेव एन्यूक्लिएटेड होते हैं, याद रखिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, circulatory system के ऊपर Mammals के क्वेश्चन बनने का चांस है NEET में स्टूडेंट्स, राइट राइट। चलो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स और देखते हैं, देखिए एक्सक्रेशन, excretory system में क्या है Mammals के, right students, right. So mammals में एक्सक्रेटरी ऑर्गन्स तो किडनी से स्टूडेंट्स, और किडनीज कैसे, एडवांस किडनी से। किडनीज को क्या कहते हैं, मेटानेफ्रस किडनीज या पोस्टेरियर किडनीज कहते हैं स्टूडेंट्स। किडनीज में क्या है, यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है, राइट, या नेफ्रॉन है students, right. They are called structure and functional unit of kidney students, right right. बहुत ही इंपॉर्टेंट है और excretory system कह सकते हो। और mammals excrete their nitrogenous waste product in the form of urea students. So इसीलिए Mammals को यूरियोटेलिक एनिमल्स कहा गया है, ये एक याद रखिए स्टूडेंट्स, राइट। दूसरा मेटानेफ्रिक किडनी से बेटा, ये याद रखिए, किडनी आर मेटानेफ्रिक, राइट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और नेफ्रॉन में आप यहाँ पर देख सकते हो ये किडनी है, किडनी का एक नेफ्रॉन मैंने बताया ये है स्टूडेंट्स, याद रखिए लूप ऑफ हेनली है स्टूडेंट्स, राइट। नेफ्रॉन में आपको लूप ऑफ हेनली देखने को मिलता है स्टूडेंट्स, राइट राइट। ये Mammals में होता है जनरली Mammals के नेफ्रॉन में, और this helps in formation of concentrated urine students, right right. ये बहुत ही मायने रखता है स्टूडेंट। चलो आगे बढ़ते हैं, नर्वस सिस्टम। Mammals में नर्वस सिस्टम क्या होता है और उसका स्पेशलिटी क्या है, इसकी खूबी क्या है। देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक पॉइंट आपको याद रखना होगा स्टूडेंट्स, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछने का चांस है, यहाँ से भी एक क्वेश्चन बन सकता है, एक सौ एक टक्का बनने का चांस है, याद रखिए NEET में। कार्पस कैलोजम Mammals में क्या होता है, जो सेरेब्रल हेमिस्फीयर्स होते हैं ना students, two cerebral hemispheres are connected with each other by means of a transverse nervous band, and वो ट्रांसवर्स नर्वस बैंड को हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, कार्पस कैलोजम कहते हैं, याद रखिए बेटा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया, कार्पस कैलोजम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये कार्पस कैलोजम एब्सेंट होता है किसमें, मोनोट्रीम्स में और मार्सुपियल्स में। मोनोट्रीम्स क्या है स्टूडेंट्स, राइट, ये एग लेइंग Mammals है, जैसे कि ऑर्निथोरिंकस और you know टाकीग्लासस, जाग्लासस, ये ऑर्गेनिज्म से ये स्टूडेंट्स याद रखिए, इसको प्लाटिपस भी कहते हैं, याद रखिए। सो ये एग लेइंग Mammals में क्या है, कार्पस कार्पस कैलोजम एब्सेंट है एग लेइंग Mammals में, याद रखिए। दूसरा मार्सुपियल्स में कैंगरू जो है मेटाथीरिया, उसमें भी ये कार्पस कैलोजम एब्सेंट होता है, याद रखिए। मात्र और मात्र प्लासेंटल Mammals में कैल्शियम ये कार्पस कैलोजम होता है। कार्पस कैलोजम एक पट्टी है जो राइट राइट और लेफ्ट सेरेब्रल हेमिस्फीयर्स को जोड़ती है स्टूडेंट्स। ये बहुत मायने रखता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, NEET का क्वेश्चन है, मैंने ऑलरेडी लिख दिया, बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, राइट राइट, याद रखिए। फ्यूचर में ये आपको न्यूरल न्यूरोलॉजी में पढ़ाया जाएगा, you know control and coordination में, ब्रेन के स्ट्रक्चर में डिटेल में पढ़ाया जाएगा। अब देखिए मिड ब्रेन जो है ना Mammals का, mid brain of mammals contain four optic lobe students. कितने, चार ऑप्टिक लोब्स होते हैं। सो चारों को मिला के कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना कहते हैं, याद रखिए बेटा, कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
देखिए फिशेस में कंपैरिजन, कंपैरिजन में पढ़ोगे तो बल्ले बल्ले, नहीं तो बहुत ही परेशानी होगी स्टूडेंट, याद रखिए। बहुत कम है इन्फॉर्मेशन, लेकिन ये बहुत ज़्यादा हो सकता है स्टूडेंट्स, याद रखिए, अगर आपको समझ में नहीं आता है तो, राइट राइट। देखिए फिशेस में दो, मिड ब्रेन में दो ऑप्टिक लोब्स होते हैं, कार्पोरा बाइजेमिना। एम्फीबियंस में भी दो होते हैं, कार्पोरा बाइजेमिना। रेप्टाइल्स में भी दो होते हैं, कार्पोरा बाइजेमिना। बर्ड्स में दो होते हैं, कार्पोरा बाइजेमिना। Mammals में आते आते चार ऑप्टिक लोब हो जाते हैं, कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना। और 12 pairs of cranial nerves are found in mammal students, right. Birds में भी हम 12 पेयर्स देखे थे, यहाँ पर भी 12 पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व्स से, याद रखिए बेटा, राइट राइट। बहुत ही सिंपल है। चलो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स और देखते हैं कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स। देखिए ईयर की बात करेंगे स्टूडेंट्स, राइट। देखिए ये Mammals में ईयर कैसे, यहाँ पर क्या है बेटा, ये पिन्ना है, याद रखिए, क्या है, पिन्ना। ये एक्सटर्नल ईयर का ये एक कार्टिलेजिनस फ्लैप होता है स्टूडेंट्स, इसको हम क्या कहते हैं, पिन्ना कहते हैं। बहुत ही सिंपल है बेटा। ईयर में ear is anatomically divided into three parts, right. External ear है, मिडिल ईयर है, इंटरनल ईयर है। External ear is represented by what, pinna student, right. Middle ear में थ्री ईयर आसिकल्स होते हैं, malleus, incus, stapes students, right, याद रखिए। और इंटरनल ईयर में कॉक्लिया होता है स्टूडेंट्स, राइट, हाईली कॉइल्ड एक स्ट्रक्चर होता है, उसको क्या कहते हैं हम, कॉक्लिया कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए students, right. Cochlea of internal ear is highly coiled spiral student, right. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ईयर के बारे में स्पेशलिटी मैंने शेयर कर दिया स्टूडेंट्स। अब लास्ट में देखती है, लास्ट में देखते हैं हम रिप्रोडक्टिव सिस्टम कैसा होगा रेप्टाइल्स में, सॉरी Mammals में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा ये, राइट राइट। कितने पॉइंट्स देके आप देखिए, अगर आप लिखोगे तो ये दो पेजेस के ऊपर भर जाएंगे, right students, right. So NCERT में मात्र दो चार पॉइंट है, याद रखिए। ये थोड़ा सा एडवांस में हम पढ़ाया आपको। अब देखिए रेप्ट इसका Mammals की अगर हम बात करेंगे, सेक्सेस सेपरेट है स्टूडेंट्स, याद रखिए। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है मात्र और सेक्सेस सेपरेट है। सबसे इंपॉर्टेंट कुछ है तो यहाँ पर ये है, testis are extra abdominal students, मतलब टेस्टिस देखिए यहाँ पर दिखाया मैंने, एब्डोमेन के बाहर होते हैं स्टूडेंट्स टेस्टिस, याद रखिए, और स्क्रोटम में होते हैं, राइट। टेस्टिस के सैक को स्क्रोटम कहते हैं, याद रखिए। So testis are extra abdominal except some monotremes में, सिटेसिया में, सिटेसिया में वेल्स और डॉल्फिन से स्टूडेंट्स, राइट, सी काउ में, एलिफेंट में और राइनो में, क्या है बेटा, और राइनोसिरास में। ये इन ऑर्गेनिजम्स में टेस्टिस क्या होते हैं, एब्डोमेन में होते हैं। बाकी के जो ऑर्गेनिजम्स है Mammals है उनमें टेस्टिस एब्डोमेन के बाहर होते हैं। देखिए कौन से कौन से एनिमल है यहाँ पर, याद रखिए, रटने की कोशिश कीजिए। Whales, dolphins, sea cow, elephant और राइनो में टेस्टिस क्या होते हैं, एब्डोमिनल होते हैं। बाकी सब ऑर्गेनिजम्स में एक्स्ट्रा एब्डोमिनल होते हैं, याद रखिए, स्क्रोटल सैक्स में होते हैं। फर्टिलाइजेशन Mammals में कभी भी इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है स्टूडेंट्स, याद रखिए। मोस्टली Mammals क्या है, विविपेरस है, they give birth to young ones. Some are what, except echidna and platypus, right. ये जो एग लेइंग Mammals है ना स्टूडेंट, याद रखिए, एकिडना और प्लाटिपस, ये क्या है, दे ले एग स्टूडेंट्स, राइट। बाकी जो पूरे Mammals है ना वो क्या है बेटा, याद रखिए, विविपेरस है, मतलब they give direct birth to their young ones. कुछ Mammals होते हैं students, right, some mammals are ovoviviparous, मतलब दे ले एग्स, दे रिटेन, राइट, मतलब दे give birth to very young, right students, very young individuals. तो कुछ Mammals को हम क्या कहते हैं, वो विविपैरस कहते हैं। ये कोई बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता, इसको आप अवॉइड कर सकते हो। सब Mammals आर वो विविपैरस, वो किस में होते हैं, मेटाथीरिया में होते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिए बेटा, राइट राइट, इंपॉर्टेंट है ये भी, लेकिन ये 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 बहुत इंपॉर्टेंट है, ये NEET का पॉइंट है, याद रखिए। सो इसके चक्कर में मत पड़िए आप, इसको आप अवॉइड कर सकते हो, इसको आप अवॉइड कर सकते हो, इसको अवॉइड कीजिए, राइट, नो प्रॉब्लम। ये बहुत ज़्यादा आपको और कन्फ्यूजन में डालेगा, सो इसको अवॉइड कीजिए, इसको याद रखिए। Mammals are what, viviparous except what, egg laying mammals, मतलब मोनोट्रीम्स, मतलब एकिडना और प्लाटिपस, इनको छोड़ के बाकी पूरे Mammals क्या है स्टूडेंट्स, ओवीपैरस से याद, विविपैरस से याद रखिए बेटा, राइट राइट। देखिए और कुछ यू नो स्पेशल फीचर्स मैं बताऊंगा रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में Mammals में। डेवलपमेंट कभी भी डायरेक्ट होता है बेटा, याद रखिए। डेवलपमेंट डायरेक्ट का मतलब क्या है, डेवलपमेंट डायरेक्ट का मतलब है कोई लार्वल स्टेज वगैरह नहीं होता स्टूडेंट्स, याद रखिए। विविपैरस में क्या है, they are giving direct birth to what, young ones, so therefore they are what, development is direct, याद रखिए। देखिए यक्स जो Mammals के है ना, ये लेसिथल है डियर स्टूडेंट्स, राइट, मतलब विदाउट योक हो सकते हैं या बहुत ही स्मॉल अमाउंट ऑफ योक भी हो सकता है, माइक्रोलेसिथल, राइट। होमोलेसिथल अगर समझो मान के चलिए कुछ थोड़ा सा योक है तो that is equally distributed right in the egg, so इसीलिए हम उसको क्या कहते हैं, होमोलेसिथल कहते हैं, याद रखिए बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बताइए मामेलियन एग्स कैसे है, रेप्टिलियन एग के साथ इसको कंपेयर करो, रेप्टाइल्स में एग कैसे, टीलोलेसिथल है, मेगालेसिथल है, याद रखिए बेटा, राइट राइट। बर्ड्स में भी टीलोलेसिथल, मेगालेसिथल, याद रखिए। यहाँ पर क्या है, माइक्रोलेसिथल या एलेसिथल, राइट, होमोलेसिथल है, याद रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लेकिन फिर भी ये जो प्रोटोथीरियंस है स्टूडेंट्स, एग लेइंग Mammals में एग्स आर मेगालेसिथल है, याद रखिए, वो मतलब रेप्टिलियन कैरेक्टर है, याद रखिए। मतलब ये जो प्रोटोथीरियंस है ना स्टूडेंट्स, ये कनेक्टिंग लिंक है किसके बीच में, रेप्टाइल्स और Mammals के बीच में कनेक्टिंग लिंक से, याद रखिए बेटा, राइट। सो इसके साथ हमने ये एग्स भी देख लिया, बहुत इंपॉर्टेंट। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट Mammals में, एडवांस Mammals में प्लासेंटा होता है। आप यहाँ पर देख रहे हो स्टूडेंट्स, ये है प्लासेंटा बेटा, याद रखिए। सो प्लासेंटा क्या है, placenta is a connection between what, fetus and what, maternal uterine wall student, right right. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक कनेक्शन है। प्लासेंटा इज ए आर्गान कह सकते हो आप, right. It is formed by the involvement of two different tissues of two different organisms, right, एक फीटस और एक mother student, right, and which helps in what, which helps in nutrition, respiration and excretion students. बहुत ही मायने रखता है। Placenta helps in the nutrition, respiration, excretion of embryo students, right right. ये प्लासेंटा Mammals में ही पाया जाता है स्टूडेंट्स, याद रखें बेटा, राइट। सो इसके साथ हमने salient features of class Mammalia पढ़ लिया। मेरे ख्याल से आप बहुत एंजॉय कर रहे होंगे स्टूडेंट्स, आपको सब समझ में आया होगा, राइट बेटा, राइट। आप अभी एक्सपर्ट बन गए हो। कुछ अगर समझ में नहीं आया तो आप उसको रिपीट रिपीट देखिए, समझ में आ जाएगा स्टूडेंट्स, राइट राइट। चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स देखते हैं स्टूडेंट्स।
अब देखिए बेटा एग्जाम्पल्स, क्लास मामेलिया के एग्जाम्पल्स है, जितने बुक में है उतने पूरे पढ़ लीजिए, राइट। ये ऑर्निथोरिंकस है, ऑर्निथोरिंकस का ये दूसरा नाम है प्लाटिपस। इससे पहले मैंने प्लाटिपस बताया था। प्लाटिपस का नाम क्या है बताएं? प्लाटिपस का मतलब है ऑर्निथोरिंकस, ये साइंटिफिक नेम है, ये क्या है कॉमन नेम है, देख सकते हो। ये मैक्रोपस, मैक्रोपस कैंगरू है स्टूडेंट्स, राइट। कैंगरू को क्या कहते हैं? ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लाटिपस भी ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता, राइट। ये मैक्रोपस ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता, ऑस्ट्रेलियन एनिमल है स्टूडेंट्स कैंगरू, याद रखिए। वो मेटाथीरियन है, याद रखिए बेटा, राइट। उसका पाउच Mammals कहते हैं। देखिए टीरोपस, ये फ्लाइंग फॉक्स है डियर स्टूडेंट्स, इनको बैट्स कहते हैं हम, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट फ्लाइंग फॉक्स है, बैट टीरोपस कहते हैं, फ्लाइंग फॉक्स कॉमन नेम है, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट। टीरोपस साइंटिफिक नेम है, फ्लाइंग फॉक्स कहते हैं, राइट राइट। कॉमनली क्या कहते हैं इसको? बैट कहते हैं कॉमनली, याद रखिए बेटा। दूसरा देखिए स्टूडेंट्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट है मकाका। क्या है? मकाका। मकाका मंकी का साइंटिफिक नेम है स्टूडेंट्स, याद रखिए। दूसरे कुछ एग्जांपल देखते हैं, देखिए आप यहाँ पर देखिए camel, right. So camelus scientific name है कैमल का, याद रखिए। रैटस, रैटस रैटस, राइट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नॉमेनक्लेचर में आपको आएगा students, right. When genus name और species name are same that is called tautonym. ये टाटोनिम के लिए एग्जांपल है, रैटस रैटस रैट का साइंटिफिक नेम है। आप और एक देख सकते हो स्टूडेंट्स, डॉग कैनिस है, राइट, कैनिस डोमेस्टिकस डॉग का साइंटिफिक नेम है कैनिस, याद रखिए, कम से कम कैनिस याद रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए फेलिस, कैट का साइंटिफिक नेम है फेलिस, राइट, कितने सुंदर बिल्लियां हैं देखिए, राइट स्टूडेंट्स, राइट। ये एलिफेंट है Elephas, scientific name of the elephant is what? Elephas student, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, right right. I hope you enjoyed this, it's very simple, right. वे ये देखिए डॉल्फिन है स्टूडेंट्स, राइट, ये कॉमन डॉल्फिन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डेल्फिनस, साइंटिफिक नेम क्या है डॉल्फिन का? डेल्फिनस है स्टूडेंट, याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आ, ये याद रखिए, राइट। सो डेल्फिनस डॉल्फिन सिटेसिया को बिलोंग करती है, याद रखिए। ये देखिए ये बेलेनोप्टेरा है स्टूडेंट्स, बेलेनोप्टेरा मस्कुलस, राइट, ये सबसे ब्लू वेल है, लार्जेस्ट मामेल है स्टूडेंट, याद रखिए। क्या है बेटा ये इसका स्पेशलिटी? लार्जेस्ट मामेल, राइट, सबसे बड़ा मामेल कोई है तो ये है लार्जेस्ट मामेल है स्टूडेंट्स, राइट, लार्जेस्ट मामेल, इतना याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और जहां तक इसका वजन है 130 टन्स हो सकता है स्टूडेंट्स, याद रखिए, कितना? 130 टन्स, 90, इसका लंबाई 30 मीटर्स हो सकता है स्टूडेंट्स, कितना बेटा? 30 मीटर्स तक इसका लंबाई हो सकता है, याद रखिए। सो इस तरह से लार्जेस्ट एनिमल है ब्लू व्हेल, याद रखिए बेटा, राइट, बेलेनोप्टेरा मस्कुलस कहते हैं इसको। ये देखिए घोड़ा, राइट स्टूडेंट्स, राइट, इक्वस है, क्या है बेटा? हॉर्स का साइंटिफिक नेम क्या है? इक्वस है, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। टाइगर देखिए, ये यहाँ सॉरी टाइगर है, टाइगर का साइंटिफिक नेम है Panthera tigris dear students, right right. आप देख सकते हो बेटा लायन है, साइंटिफिक नेम है Panthera leo student, right. So lion का साइंटिफिक नेम।
चलो स्टूडेंट्स, अब थोड़ा सा हम कुछ और इंटरेस्टिंग पॉइंट्स हम देखने की कोशिश करते हैं, थोड़ा सा एडवांस में बताया जा रहा आपको, याद रखिए, ताकि आप किसी से इंडिया में पीछे ना रहे, आप टॉप पे रहे। Class Mammalia, right, so classification देखिए जरा यहाँ पर। मामेलिया क्लास को दो, इसमें देखिए यहाँ पर मैं लिख के आपको बताऊंगा ताकि आपको बहुत ईजी मजा आएगा, याद रखिए। ये जो मामेलिया है ना बेटा, मामेलिया क्या है, क्लास है, क्लास मामेलिया, यहाँ पर मैं लिखूंगा थोड़ा सा, याद रखिए। Class Mammalia class is divided into how many, two sub classes बेटा, याद रखिए, two sub classes, right students, right, ताकि आपको समझ में आ सके इजीली। एक है प्रोटोथीरिया, क्या बेटा याद रखिए, ये है प्रोटोथीरिया। दूसरा है थीरिया स्टूडेंट्स, क्या है बेटा, थीरिया है, याद रखिए, राइट राइट। ये क्या है, दो सब क्लासेस है। अब ये प्रोटोथीरिया में एक ही ऑर्डर होगा, राइट, ऑर्डर एक ही है, इसका नाम है मोनोट्रीमेटा स्टूडेंट्स। मोनो का मतलब है सिंगल, ट्रीमेटा का मतलब है opening, right, so one single opening है, मतलब क्लोएका है, राइट, ये ऑर्डर है मोनोट्रीमेटा। इसमें एग लेइंग Mammals आते हैं स्टूडेंट्स, जैसे मैंने बताया था ऑर्निथोरिंकस प्लेटिपस है, याद रखिए बेटा, राइट राइट। अब थीरिया जो है ना, थीरिया सब क्लास है, थीरिया को दो इंफ्रा क्लासेस में बांटा गया है स्टूडेंट, याद रखिए। क्या है, देखिए दो इंफ्रा क्लासेस है, याद रखिए, किसमें, थीरिया में। वो कौन से इंफ्रा क्लासेस है आप देख सकते हो स्टूडेंट्स, एक है मेटाथीरिया, यहाँ पर मैंने क्लियरली आपको लिख के बताना है ताकि आपको ये समझ में आए, मेटाथीरिया, या दूसरा है बेटा यूथीरिया, क्या है बेटा, यूथीरिया है, याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, राइट राइट। ये यूथीरिया में क्या है, प्लासेंटल मामेल से, याद रखिए बेटा, क्या है, प्लासेंटल मामेल से, राइट, प्लासेंटल Mammals. आप बताइए प्लासेंटल Mammals कौन से इसमें है, ये यूथीरिया में है, ट्रू प्लासेंटल मामेल से, याद रखिए। मेटाथीरिया में क्या है, इसमें पाउच्ड मामेल से स्टूडेंट्स, इसमें क्या है बताइए बेटा, पाउच्ड मामेल से, याद रखिए। मतलब क्या है पाउच्ड Mammals का मतलब क्या है, पाउच्ड Mammals का मतलब है कैंगरू, पाउच होता है उनमें, याद रखिए। इसमें ये एक ऑर्डर है, राइट, वो ऑर्डर का नाम क्या है बताइए स्टूडेंट्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मार्सुपिलिया। क्या है बता, यहाँ पर मैं लिख के बता रहा हूँ आपको, मार्सुपी, मार्सुपिलिया। ये मार्सुपिलिया क्या है बेटा, मार्सुपिलिया ऑर्डर है, मार्सुपिलिया ऑर्डर एक ऑर्डर है उसमें, किसमें, मेटाथीरिया में एक ऑर्डर है, उसका नाम है मार्सुपिलिया। प्रोटोथीरिया में राइट स्टूडेंट्स एक सब क्लास में एक ऑर्डर है मोनोट्रीमेटा। मेटाथीरिया क्या है, सब क्लास नहीं है, इंफ्रा क्लास है। मेटाथीरिया में पाउच Mammals रखे गए, उसमें एक ऑर्डर है, क्या है, मार्सुपिलिया। मार्सुपिलिया है ना स्टूडेंट, ये ऑर्डर है, याद रखिए बेटा, राइट राइट। इसमें कैंगरू वगैरह है ऑर्गेनिजम्स। और यूथीरिया क्या है, प्लासेंटल मामेल से students, right right, true mammal से। अब देखिए ये है राइट बेटा, राइट, यूथीरिया जो है ना स्टूडेंट्स, राइट, इंफ्रा क्लास है एक्चुअली, उसके ऑर्डर से टोटल 16 ऑर्डर से स्टूडेंट्स आप देख सकते हो यहाँ पर, राइट राइट। देखिए Insectivora, right students, right, Chiroptera, right, बहुत सारे ऑर्डर से यहाँ पर, ये आपको जरूरत नहीं है। प्राइमेटा, राइट, सो इंसान का ऑर्डर है स्टूडेंट्स, याद रखिए। ये classification है, याद रखिए ब्रीफ में। तो क्या समझ में आया students, class Mammalia is divided into two sub classes. ये एक है बेटा प्रोटोथीरिया, राइट, प्रोटोथीरिया में एक ही ऑर्डर है, क्या है, मोनोट्रीमेटा स्टूडेंट, याद रखिए।
थीरिया जो है ना बेटा, दूसरा ये सब क्लास है थीरिया है। थीरिया में दो इंफ्रा क्लासेस है, एक है Metatheria students, right right. Metatheria में एक ही ऑर्डर है, उसका नाम है Marsupialia student, right, Marsupialia order. अब ये यूथीरिया जो है ना स्टूडेंट्स, ये इंफ्रा क्लास है, इसमें कितने ऑर्डर है, 16 ऑर्डर है। यहाँ पर मैंने बताया, ये कोई ज़रूरत नहीं, कम से कम आपको ये प्रोटोथीरिया, थीरिया, राइट, ये मोनोट्रीमेटा, ये उसमें मार्सुपिलिया, ये यूथीरिया क्या है, इस तरह से कुछ समझ में आना चाहिए स्टूडेंट्स। तो इसीलिए मैंने ये बताया, बहुत ही सिंपल है बेटा। चलो अब हम देखते हैं स्टूडेंट्स, ये जितने भी हमने फाइला अभी तक देखे, देखिए phylum Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata, right. ये पहले कॉलम में रखे गए स्टूडेंट्स। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ पर आप देखिए, याद रखिए, सिमेट्री है, सीलोम है स्टूडेंट्स, राइट, सेगमेंटेशन है, digestive system है, circulatory system है, respiratory system है, डिस्टिंक्ट डिस्टिंक्टिव फीचर्स है। अब इसको कंपैरिजन में पढ़ लिए, पोरीफेरा में क्या है, सेलुलर लेवल, यहाँ पर देखिए symmetry, right, different types of symmetry, right, यहाँ पर एब्सेंट है, एब्सेंट है, एब्सेंट है, राइट स्टूडेंट्स, राइट। यहाँ पर आप देख सकते हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पोरीफेरा में लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन सेलुलर है, symmetry, right, many different type, coelom absent है, सेगमेंटेशन एब्सेंट है, digestive system एब्सेंट है, circulatory system absent, respiratory system absent, distinctive characters body with pores and canal system. Cnidaria में टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन है, symmetry, radial symmetry, coelom absent, segmentation absent है स्टूडेंट, याद रखिए, इनकम्प्लीट, राइट, digestive system यहाँ पर एब्सेंट है, circulatory system, respiratory system वहाँ पर एब्सेंट है, नाइडोब्लास्ट सेल से स्टूडेंट, राइट। टीनोफोरा में tissue level organisation, radial symmetry, coelom absent, segmentation absent, digestive system incomplete, right students. Circulatory system क्या है, एब्सेंट है, एब्सेंट है ये respiratory system, कोम प्लेट से स्पेशल कैरेक्टर याद रखिए। प्लाटीहेलमिन्थिस में organ system level of organisation, bilateral symmetry, coelom absent, segmentation absent, digestive system incomplete, circulatory system absent, right, respiratory system absent, body flat है, सकर से स्टूडेंट्स, राइट। आस्केलमिन्थिस में organ system level organisation, body bilateral symmetry, pseudocoelomate से, segmentation absent, digestive system complete, circulatory system absent, respiratory system absent, right, often worm shaped elongated organisms से students, right. So annelids organ system level of organisation, bilateral symmetry, coelomate से, right, segmentation present, alimentary canal complete, circulatory system closed present, right, respiratory system present, segment, body segments, ring like segments are there. Arthropoda organ system level, bilateral symmetry, coelomate से, segmentation present है, complete alimentary canal है students, right, circulatory system present है, respiratory system present है, exoskeleton, right students, याद रखिए, jointed appendages. Mollusca organ system bilateral symmetry, coelomate से, सेगमेंटेशन एब्सेंट है मोलस्का में, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, right, complete digestive system, circulatory system present, respiratory system present, external shell you can find dear students, right. Echinodermata में देखिए organ system level of organisation, radial symmetry, coelomate से, सेगमेंटेशन एब्सेंट है, कंप्लीट digestive system है, राइट, circulatory system present है स्टूडेंट्स, respiratory system present है, water vascular system characteristic feature है, याद रखिए। हेमिकॉर्डेटा में organ system level of organisation, bilateral symmetry, coelomate से, सेगमेंटेशन एब्सेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर, याद रखिए ये, Digestive system complete है, राइट। ये लोग circulatory system प्रेजेंट है students, right right, but ill developed. Respiratory system present है students, right. Worm like body है, proboscis, collar, right, and trunk is present, right. Chordata में देखिए organ system, level of organisation, bilateral symmetry है, सीलोमेट्स है, right students, right, segmentation present है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पर ही कंफ्यूज होते हैं बच्चे, NEET का पॉइंट है। Digestive system complete है, circulatory system प्रेजेंट है, right students, respiratory system present है, notochord, dorsal halo tubular nerve cord, gill slits, right, post anal tail students, right. ये कंपैरिजन भी हमने देख लिया बेटा, लास्ट में जो चार्ट है एनसीईआरटी में ये भी हमने कंप्लीट कर लिया। ये, ये भी करना है आपको, इसमें से भी क्वेश्चन बन सकता है स्टूडेंट्स, ये भी NEET के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए बेटा, राइट राइट। सो स्टूडेंट्स इसके साथ हमने animal kingdom या किंगडम एनिमेलिया कंप्लीट कर लिया स्टूडेंट्स। मुझे उम्मीद है आपको किंगडम एनिमेलिया हंड्रेड परसेंट समझ में आऊँगा, राइट स्टूडेंट्स। ये बहुत पढ़िए और कुछ समझ में नहीं आया तो रिवाइंड करके देखिए स्टूडेंट्स, वो वीडियोस आपको बीस घंटे का animal kingdom यहाँ पर आपको एक्सप्लेन किया गया है Yupp Master के ऊपर students, right right. So dear students, this session ends here. Thank you for watching Yupp Master. Keep watching Yupp Master. Thank you.